दोस्तों, कल अमेरिका के अंदर महत्वपूर्ण मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा आ चुका है। मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई इक्यावन पॉइंट सात पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई आया है इक्यावन पॉइंट छह पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा थोड़ा नीचे आया है। ये Gold Silver और डॉलर इंडेक्स के लिए न्यूट्रल का संकेत दे रहा है। अमेरिका के अंदर कल दूसरा महत्वपूर्ण डेटा आया आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का। आप देख सकते हो मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा उनचास पॉइंट दो पे आ सकता है, लेकिन एक्चुअल में डेटा आया है अड़तालीस पॉइंट पांच पे, यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ये डेटा नीचे आया है। उसी तरह से आप देख सकते हो ये डेटा 50 के नीचे भी है और हमने आपको क्लियरली बताया है कि जब भी पीएमआई का डेटा 50 के नीचे होता है वो इकोनॉमी के लिए निगेटिव संकेत देता है। तो आप देख सकते हो आईएसएम मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा एक तो एक्सपेक्टेशन के नीचे है और दूसरा ये 50 के भी नीचे है, जो ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि ये Gold Silver के लिए अच्छा है, यानी कि पॉजिटिव है और डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव है। तीसरा महत्वपूर्ण डेटा अमेरिका के अंदर आया था यूएस कंस्ट्रक्शन स्पेंडिंग का। आप देख सकते हो मार्केट के अंदर ये एक्सपेक्टेशन था ये डेटा 0.3% पे आ सकता है, लेकिन आप देख सकते हो एक्चुअल में डेटा आया है माइनस जीरो पॉइंट एक परसेंट पे, यानी कि आप देख सकते हो यहां पर भी मार्केट के एक्सपेक्टेशन से नीचे ये डेटा आया है, जो ये क्लियर इंडिकेट कर रहा है कि ये डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए निगेटिव है और Gold Silver के लिए पॉजिटिव है। अमेरिका के अंदर ये तीनों डेटा आने के बाद सिल्वर के अंदर एक तेजी बनी थी, गोल्ड के अंदर भी एक छोटी तेजी बनी थी, लेकिन दोस्तों डॉलर इंडेक्स के अंदर उसके बावजूद भी गिरावट नहीं आई है। हमने देखा तीन में से दो डेटा डॉलर इंडेक्स के लिए बहुत ही खराब थी, उसके बावजूद भी आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर कल जो गिरावट आई थी वो पूरी गिरावट को डॉलर इंडेक्स ने रिकवर कर लिया है। दोस्तों हमने आपको बताया है कि डॉलर इंडेक्स के लिए अभी सबसे महत्वपूर्ण है इंटरेस्ट रेट, और बाकी के सेंट्रल बैंक जहां पर इंटरेस्ट रेट को काट रहे हैं, अभी तक अमेरिका ने इंटरेस्ट रेट को नहीं काटा है, जो मेरे हिसाब से डॉलर इंडेक्स के लिए पॉजिटिव है और इन सारे डेटा के ऊपर है। और इसीलिए आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के अंदर धीरे धीरे तेजी बन रही है।
मुझे लगता है डॉलर इंडेक्स जब तक ऊपर जाएगा, Gold Silver के ऊपर प्रेशर जरूर रह सकता है। तो जब तक डॉलर इंडेक्स की ये तेजी खत्म नहीं होती, मुझे नहीं लगता है Gold Silver का करेक्शन एंड कंसोलिडेशन भी खत्म हो सकता है। आप देख सकते हो हमने बताने के बाद से गोल्ड और सिल्वर एक साइडवेज मार्केट के अंदर ही काम कर रहे हैं और मुझे लगता है इनमें एक अच्छी गिरावट भी आनी चाहिए। अगर ये गिरावट आती है तो मुझे लगता है वो करेक्शन खत्म होने का पहला संकेत हो सकता है। तो दोस्तों, अगर आने वाले हफ्तों में गोल्ड और सिल्वर के अंदर कोई करेक्शन आती है तो वहां पर आपका नजरिया गिरावट पे इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदारी का होना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है ये करेक्शन जब भी खत्म होगी Gold Silver के अंदर वहां से फिर एक बहुत ही अच्छी तेजी बनने वाली है। मैं आपको मेरे वीडियो से लगातार बताता आ रहा हूं कि ये करेक्शन डेढ़ से दो महीना चल सकती है और मुझे लगता है हमने बताने के बाद से अभी डेढ़ महीना तो पूरा हो चुका है, तो पॉसिबल है और कुछ हफ्ते ये करेक्शन चल सकती है और कुछ हफ्तों के बाद Gold Silver बॉटम बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आने वाले हफ्तों में गिरावट आती है तो वहां पर आपका नजरिया गिरावट पे खरीदारी का होना चाहिए। दोस्तों याद रखें, मैं बात कर रहा हूं इन्वेस्टमेंट की, मैं आपको वीडियो से कोई भी ट्रेडिंग की सलाह नहीं दे रहा हूं।